हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा क्लॉक। बेटा क्लॉक का जो चैप्टर है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एनटीएससी के एग्जाम में, एसएससी के एग्जाम में और जितने भी अदर कॉम्पिटिशन एग्जाम हैं उसमें क्लॉक से जो है थ्री फोर क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं। तो सबसे पहले हम कर रहे हैं इंट्रोडक्शन क्लॉक का, about clock. Okay, a clock has two hands, the smaller one is called hour hand while the larger one is called minute hand. Generally तो क्लॉक में थ्री हैंड्स होती हैं, सेकंड हैंड भी होती है, बट हम सबसे पहले यहाँ बात कर रहे हैं हावर हैंड और मिनट हैंड की। जो स्मॉलर साइज़ की हैंड होती है उसको हम हावर हैंड बोलेंगे और जो लार्जर साइज़ की हैंड होती है उसको हम क्या बोलेंगे, मिनट हैंड। ओके, उसके बाद में हम बात करते हैं एंगल पैटर्न की। एंगल पैटर्न का जो कंसेप्ट है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है आपके क्लॉक में, यहाँ से भी क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। देखिए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं हावर हैंड की। जैसे कि ये मैंने आपके सामने क्लॉक बनाई है, हावर हैंड ने ट्वेल्व से चलना स्टार्ट किया और जब ये वापस से ट्वेल्व पे अपनी पोजीशन को रिटर्न करेगी, वापस इसी सेम पोजीशन पे आएगी, तो इसको कितना टाइम लग जाएगा, ट्वेल्व आवर्स का टाइम लगेगा। देखिए जैसे आज मॉर्निंग आफ्टरनून के ट्वेल्व ओ क्लॉक से हावर हैंड ने चलना स्टार्ट किया है और आज नाइट के जब ये ट्वेल्व ओ क्लॉक पे पहुँचेगी तो इसको कितना टाइम लग गया, ट्वेल्व आवर्स लग गया। तो देखिए angle trace by hour hand in twelve hours is equal to three sixty degree. बेटा ये एंगल ट्वेल्व से चल के वापस जब ये ट्वेल्व पे बनेंगे तो कंप्लीट एंगल ये थ्री सिक्सटी डिग्री का है। तो ओके, वन आवर में कितना एंगल बनाया फिर इसने, थ्री सिक्सटी अपॉन में twelve, that is thirty degree, and one hour is equal to कितनी मिनट होती हैं, सिक्सटी मिनट होती हैं। तो सिक्सटी मिनट में कितने डिग्री एंगल बनाया, थर्टी डिग्री का, और वन मिनट में थर्टी अपॉन में सिक्सटी मीन्स हाफ डिग्री का। मैं सकता, कह सकता हूँ कि हावर हैंड जो है वन मिनट में हाफ डिग्री का एंगल फॉर्म करती है बेटा। अगर कोई आपसे पूछे टेन मिनट्स में कितना एंगल फॉर्म करेगी तो आप कह दोगे सर वन मिनट में हाफ डिग्री का कर रही है, टेन मिनट्स में फाइव का, ट्वेंटी मिनट्स में टेन डिग्री का। इसके पैरेलल में हम बात करते हैं मिनट हैंड। जैसे कि मिनट हैंड ने भी ट्वेल्व से चलना स्टार्ट किया और वापस जब ट्वेल्व पे आएगी तो कितने टाइम में पहुंच जाएगी, सिक्सटी मिनट में। तो angle trace by minute hand in sixty minute is equal to three sixty degree. One minute में कितना एंगल ट्रेस किया इसने, थ्री सिक्सटी अपॉन में सिक्सटी मीन्स सिक्स डिग्री। यहाँ से हमने दो कंसेप्ट सीखे हैं। मिनट हैंड जो है वो आपकी वन मिनट में सिक्स डिग्री का एंगल बनाती है और हावर हैंड वन मिनट में हाफ डिग्री का। अगर आपसे पूछूं मिनट हैंड फाइव मिनट में कितना एंगल बनाएगी, थर्टी डिग्री का। ओके, टेन मिनट्स में कितना बनाएगी, सिक्सटी डिग्री का। अब एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि टेन मिनट्स में मिनट हैंड ने जो एंगल बनाया और हावर हैंड ने जो एंगल बनाया उनके क्या डिफरेंस है। तो टेन मिनट्स में मिनट हैंड एंगल बना लेगी बेटा सिक्सटी डिग्री का और हावर हैंड टेन मिनट्स में एंगल बनाएगी फाइव डिग्री का, तो उनके बीच में जो डिफरेंस आ गया that is fifty five degree. Okay, देखिए नेक्स्ट आपका है right angle. When the two hands are at right angle they are fifteen minute spaces apart. जब आपकी हावर हैंड और minute hand right angle form करती हैं तो वो एक दूसरे से फिफ्टीन मिनट के स्पेस दूरी पे रहती हैं। There are two right angle formed in each hour. एक घंटे में दो राइट एंगल आपके फॉर्म्ड होते हैं, but between two to four there are only three right angle formed.
instead of four right angles. Okay बेटा, दो से चार बजे के बीच में आपका एक राइट एंगल जो है वो नहीं बनेगा, फोर टाइम्स बनना था बट यहाँ three time three right angle बनेंगे, और ऐसा ही आपका eight to ten o'clock के बीच में होता है। During twelve hours there are twenty two right angle form. बारह घंटे में आपके twenty two right angle formed होंगे और during twenty four hours forty four times right angles are formed. Okay, next है हमारा concept straight line. The hands are in same straight line when they are coincide, same direction और अपोजिट टू ईच अदर। और स्ट्रेट लाइन में कब होंगी? या तो कोइंसाइड करें, सेम डायरेक्शन में हो, ओवरलैप करें, या एक दूसरे क्या हो, opposite. Okay, when the hands are in opposite direction they are thirty minute space apart. जब हैंड्स ऑफ ए क्लॉक अपोजिट डायरेक्शन में होती हैं तो वो एक दूसरे से थर्टी मिनट के स्पेस दूरी पे रहती हैं, और जब वो सेम डायरेक्शन में होती हैं, कोइंसाइड करती हैं, तो जीरो मिनट स्पेस अपार्ट रहती हैं। During twelve hours there are twenty two times straight line form. बारह घंटे के अंदर ट्वेंटी टू टाइम्स जो आपकी स्ट्रेट लाइन फॉर्म होंगी, इलेवन टाइम्स तो वो हो जाएंगे आपकी कोइंसाइड के केस में और इलेवन टाइम हो जाएंगे वो अपोजिट डायरेक्शन के केस में। नेक्स्ट हमारा गेन ऑफ मिनट हैंड और हावर हैंड। देखिए during one hour both the hands run, जैसे एक घंटे के लिए दोनों जो है कि हैंड्स रन करती हैं। Minute hand run sixty minute space. Minute hand जो है जैसे यहाँ ट्वेल्व से चलना स्टार्ट किया दोनों ने, तो मिनट हैंड तो वापस ट्वेल्व पे आ जाएगी, सिक्सटी मिनट का स्पेस कवर कर लेगी, बट हावर हैंड वन पे ही पहुंचेगी, तो इट मीन्स इसने कितने मिनट का स्पेस कवर किया, फाइव मिनट का। Okay, so in an hour minute hand gains fifty five minutes over the hour hand. जो है मिनट हैंड जो है फिफ्टी फाइव मिनट गेन कर लेती है सिक्सटी मिनट में। ओके, किस पे, ओवर द हावर हैंड। ये कुछ बेसिक पॉइंट्स मैंने आपको बताई। अब हम करते हैं क्वेश्चन को सोल्व। टाइप फर्स्ट देखिए, इस पे क्वेश्चन ये बनता है, क्लॉक में जो टाइम हुआ है दैट इज़ फोर फोर्टी। अगर इस टाइम को हम मिरर इमेज में देखेंगे तो हमारा टाइम क्या हो जाएगा। मैंने इसके लिए ट्रिक बता रखी है इलेवन सिक्सटी, बट इसका प्रैक्टिकल पहले आप देख लीजिए। फोर फोर्टी, फोर फोर्टी कब होंगे, जब आपकी हावर हैंड फोर और फाइव के बीच में होगी और मिनट हैंड एग्जैक्टली एट के ऊपर होगी। ओके, तो आपकी मिरर इमेज की प्रॉपर्टी क्या कहती है, लेफ्ट चेंजेज इनटू राइट और राइट चेंजेज इनटू लेफ्ट। तो आपकी सिक्स और ट्वेल्व को हमें बेस बनाना है। यहाँ से देखिए सिक्स के लेफ्ट में एट पे आपकी मिनट हैंड है। ओके, वन पॉइंट छोड़ के ये एट पे है, तो ये लेफ्ट से राइट में आएगी, सिक्स से वन पॉइंट छोड़ के किस पे आएगी, ये फोर पे। जब आपकी मिनट हैंड फोर पे आ जाए तो इट मीन्स मिनट कितनी हो जाएंगी, ट्वेंटी। अब आपकी हावर हैंड फोर और फाइव के बीच में है, राइट में है, तो लेफ्ट में जाएगी, तो ये किसके बीच में आएगी, सेवन और एट के बीच में। जब आपकी हावर हैंड सेवन और एट के बीच में हो और आपकी मिनट हैंड फोर पे हो तो टाइम क्या हो जाएगा, सेवन बज गए ट्वेंटी मिनट्स। या फिर इसके लिए ट्रिक है, आप eleven sixty, eleven ratio sixty, eleven hour sixty minute में इस टाइम को आप सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, सेवन ट्वेंटी आपका आंसर आ जाएगा। प्रैक्टिकल भी आपके सामने, अगर आपके ट्रिक याद नहीं रहती है आप इसको प्रैक्टिकल तरीके से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्लॉक, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका नेक्स्ट एग्जाम्पल, क्लॉक में टाइम हुआ है twelve fifty. Okay, mirror image में टाइम क्या होगा, आपका टाइम इलेवन आवर से ज़्यादा चला जाए ट्वेल्व से, तो आप इसको ट्वेंटी थ्री रेशियो सिक्सटी में से माइनस कर लीजिए, ट्वेल्व फिफ्टी में से माइनस करेंगे आपका आंसर आ जाएगा इलेवन टेन। ऐसे ही ये टाइम आ गया क्लॉक में सिक्स बजकर thirty nine minutes twenty seconds, तो मैंने इसको कन्वर्ट कर लिया eleven hours fifty nine minute sixty second में से आप इसको माइनस करें सिक्स थर्टी नाइन ट्वेंटी, तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव बजकर ट्वेंटी मिनट्स और फोर्टी सेकेंड्स। अगर मिरर में आपको टाइम गिवन कर रहा है, आपसे क्लॉक में पूछ रहा है, तो भी आपको इस सेम ट्रिक फॉलो करनी है। ओके, नेक्स्ट इस टाइप में हम बात करते हैं वाटर इमेज की। जैसे क्लॉक में टाइम हुआ है टू ट्वेंटी, वाटर इमेज में क्या टाइम होगा? आप डियर स्टूडेंट इसको फाइव थर्टी में से सब्ट्रैक्ट करना। यहाँ दो ट्रिक मैंने बताई, फाइव थर्टी और सेवनटीन नाइन्टी। बट ट्रिक याद करने से पहले इसका बेसिक प्रैक्टिकल देखिए। Two twenty means hour hand two और थ्री के बीच में और minute hand is at four. Okay, but according to water image property top किस में चेंज हो जाता है, बॉटम में, और बॉटम किसमें चेंज हो जाता है, टॉप पे। तो देखिए आपकी फोर पे मिनट एंड है, तो थ्री से ये एक पॉइंट नीचे है बॉटम में, तो यहाँ आपको बेस बनाना है थ्री और नाइन को वाटर इमेज के केस में। ओके, तो ये कहाँ चली जाएगी आपकी थ्री से ऊपर, बॉटम से टॉप पे जाएगी तो किस पे जाएगी, टू पे। जब आपकी मिनट हैंड टू पे चला जाए टाइम कितना हो जाएगा, टेन मिनट, और आपकी हावर एंड टू और थ्री के बीच में किसके बीच में आ जाएगी, थ्री और फोर के बीच में, तो ये आपका टाइम हो जाएगा थ्री बजकर टेन मिनट। या ट्रिक आप याद रखते हो, अगर टाइम फाइव आवर या फाइव से कम है और आपकी मिनट थर्टी या थर्टी से कम है तो आप इसको फाइव थर्टी में से सब्ट्रैक्ट करेंगे। अगर इससे ज़्यादा है, जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन में एट फिफ्टी टाइम गिवन किया है, तो आप इसको सेवनटीन रेशियो नाइन्टी में से आप इसको माइनस करोगे, आपका आंसर आ जाएगा नाइन फोर्टी। ये आप इसका प्रैक्टिकल भी आपको ध्यान रखना है, प्रैक्टिकली आप इसको करके देख लीजिए। वाटर इमेज टॉप बॉटम में कन्वर्ट होता है, बॉटम टॉप पे। ओके, वाटर इमेज की प्रॉपर्टी में थ्री और नाइन को हम बेस बनाएंगे और मिरर इमेज की प्रॉपर्टी में सिक्स और ट्वेल्व को। चलते हैं बेटा नेक्स्ट टाइप पे, टाइप सेकंड। टाइप सेकंड में जो क्वेश्चन गिवन है ये है the angle between the minute hand and the hour hand of a clock when the time is four thirty six. आपका ये जैसे क्लॉक है तो इसमें फोर थर्टी सिक्स ये एंगल आपसे बेटा पूछा है कि इसके बीच में कितने डिग्री का एंगल होगा। ओके, तो मैंने इसके लिए फॉर्मूला आपको बताया है, minute into eleven by two minus में hour into thirty degree, formula to find angle. देखिए मिनट कितनी है फोर थर्टी सिक्स पे, थर्टी सिक्स मिनट है, थर्टी सिक्स इंटू में eleven by two minus hour कौन से होंगे, four thirty six initial value four into thirty, तो one ninety eight minus one twenty is equal to seventy eight degree. अब इसमें देखिए दो कंसेप्ट में यहाँ से मैंने आपको ऑप्शन लिखा seventy eight point five degree, seventy seven point five degree, two eighty two degree, none of these. अब सम ऑफ द स्टूडेंट आपका सेवेंटी एट डिग्री आंसर आया, आप नन ऑफ दीज पे टिक कर दोगे। नहीं डियर स्टूडेंट, ये देखिए यहाँ से आपका ये एंगल भी ऑप्शन में हो सकता है, ओके, तो आप इस एंगल को 360 डिग्री में से माइनस करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा 282 डिग्री। ओके, अब इसमें देखिए एक नोट है, every time the hands of a clock makes two angle, two angle बनाती हैं, एक आपका इंटीरियर एंगल होगा और एक आपका एक्सटीरियर एंगल, और एंगल ऑलवेज भी पॉजिटिव। सपोज करो इस फॉर्मूले से आपकी वैल्यू जो है माइनस सेवेंटी एट डिग्री आ जाती, तो आप उसको पॉजिटिव कंसीडर करते, आप नेगेटिव कंसीडर नहीं करते। जैसा कि ये क्वेश्चन आपके एनटीएससी के एग्जाम में आया हुआ था 2018 में, the reflex angle between the hands of a clock at ten twenty five is. Okay, तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला मिनट कितनी है, twenty five into eleven by two minus में टेन इंटू थर्टी डिग्री, तो टू सेवेंटी अपॉन में टू सेवेंटी फाइव अपॉन में टू माइनस में थ्री हंड्रेड, इनके मल्टीप्लाई करेंगे। जब इनको हमने सोल्व किया तो ये आपका minus one sixty two point five degree आ गया। बट यहाँ पूछा reflex angle, you know that reflex angle क्या होगा, उसकी वैल्यू जो है बेटा वो अबाउ वन एट्टी डिग्री होनी चाहिए। तो हम उसको क्या करेंगे, थ्री सिक्सटी डिग्री में से क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि रिफ्लेक्स एंगल की जो प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू क्या होगी बेटा, अबाउ वन एट्टी डिग्री। आपका आंसर आ जाएगा one ninety seven point five degree. Okay, चलते हैं नेक्स्ट टाइप थर्ड पे। At what time between three and four o'clock both the hour and minute hand coincide each other या ओवरलैप ईच अदर या इन सेम डायरेक्शन। ये टाइम पूछा है, तीन से चार बजे के बीच में किस टाइम पे वो सेम डायरेक्शन में होंगे, कॉन्साइड करेंगे। कॉन्साइड मीन्स अगर आपकी हावर हैंड यहाँ है तो जस्ट इसके ऊपर क्या होनी चाहिए, मिनट हैंड होनी चाहिए। ओके, अब इसमें देखिए इसके लिए फॉर्मूला मैंने यूज़ किया है एक्स इंटू सिक्सटी अपॉन में eleven. Okay, formula for same direction coincide या ओवरलैप ईच अदर। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, इनिशियल वैल्यू होगी थ्री। अगर फोर टू फाइव लेते तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाती, फोर। फाइव टू सिक्स लेते एक्स की वैल्यू क्या हो जाती, फाइव। तो बेटा यहाँ पे पुट कीजिए थ्री इंटू सिक्सटी अपॉन में इलेवन मीन्स वन एट्टी अपॉन में इलेवन, इसको सोल्व किया sixteen four by eleven, three बजकर sixteen minute four by eleven fraction of seconds. यहाँ देखिए अब आपका थ्री सिक्सटीन, यहाँ sixteen seventeen eighteen nineteen and that is twenty, यहाँ पे एक्यूरेट ये कॉन्साइड करेंगे, ये जो टाइम मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट इसमें नोट है, clock hand coincide eleven time in every twelve hours as they coincide only one time between eleven and one o'clock at twelve o'clock. ग्यारह से एक बजे के बीच में वो एक्यूरेट ट्वेल्व ओ क्लॉक पे कॉन्साइड करती हैं। वहाँ पे आपको जो बारह घंटे में कॉन्साइड कितनी बार करेंगे, इलेवन टाइम्स। तो हम ये कह सकते हैं जो टाइम मिस होगा ना वो ग्यारह से एक बजे के बीच में होगा, एक्सेप्ट ट्वेल्व ओ क्लॉक, बारह बजे को छोड़ करके। मैंने both hand coincide twenty two times in twenty four hours और इन ए डे। बारह घंटे में कितनी बार सॉरी ट्वेंटी फोर आवर्स में कितनी टाइम्स कॉन्साइड करेंगे, twenty two times. Twelve hours में इलेवन टाइम कॉन्साइड करती है। अगर आपसे पूछा फोर्टी एट आवर्स में, तो आपने इस इक्वेशन को इंटू फोर किया तो यहाँ भी आप इंटू फोर करके फोर्टी फोर टाइम्स। नेक्स्ट देखिए type four, यहाँ पे at what time between seven and eight o'clock will the hands of a clock be in same straight line but not together. Same straight line but not together means एक साथ नहीं होनी चाहिए, तो इट मीन्स अपोजिट डायरेक्शन का केस यहाँ पे लिया है। तो उसके लिए फॉर्मूला आपका ये है x plus minus six into sixty upon में eleven, formula for opposite direction. If x is greater than six then we take minus sign. X की वैल्यू और सिक्स से ज़्यादा होगी तो हम क्या लेंगे, माइनस साइन। अगर एक्स की वैल्यू सिक्स से कम होगी तो हम क्या लेंगे, प्लस साइन। अब कुछ स्टूडेंट सोचेंगे सर एक्स की वैल्यू सिक्स हो तो क्या लेना है, बेटा नहीं आपको प्लस लेना नहीं आपको माइनस लेना है। एक्यूरेट सिक्स ओ क्लॉक पे आपका जो है वो अपोजिट डायरेक्शन पे होती हैं। तो यहाँ पे देखिए in between seven and eight o'clock, तो seven is greater than six, तो हमें क्या लेना है, माइनस। तो according to formula seven minus six into sixty upon में इलेवन मीन्स सिक्सटी बाई इलेवन, तो ये आपका टाइम आ जाएगा सेवन बजकर five minute five by eleven fraction of seconds. ये देखिए अपोजिट डायरेक्शन का ये केस है, यहाँ पे आपकी हावर हैंड रहेगी और यहाँ पे आपकी क्या रहेगी, मिनट हैंड। ये बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में है, ये जो कंसेप्ट आपके सामने, या इनके बीच में 180 डिग्री का एंगल भी फॉर्म्ड हो रहा है, यहाँ से आप देख लीजिए। ओके, अब इसमें देखिए note, in twelve hours both hands are in opposite direction eleven times. बारह घंटे में कितनी बार अपोजिट होती हैं, इलेवन टाइम्स, और इलेवन टाइम ही वो कोइंसाइड करती हैं। तो जो टाइम मिस होगा ना तो वो यहाँ होगा five to seven O clock के बीच में। एक्यूरेट सिक्स ओ क्लॉक पे तो वो अपोजिट होती हैं। ओके, नेक्स्ट इसमें देखिए ट्वेल्व आवर्स में eleven times opposite, forty eight hours में forty four times. Next type fifth बेटा, what time between four and five o'clock will the hands of a clock be at right angle. ये कह रहा है कि राइट एंगल मीन्स बोले तो नाइन्टी डिग्री का एंगल कब बनेगा फोर और फाइव ओ क्लॉक के बीच में। तो उसका फॉर्मूला देखिए यहाँ पे x plus minus three, x plus minus three into sixty upon में eleven, formula to find right angle. तो यहाँ एक बार आपको प्लस लेना है बेटा, एक बार क्या लेना है आपको, माइनस लेना है। जैसे मैंने लिया four minus three into sixty upon में eleven, four minus three one into sixty upon में eleven, sixty by eleven means एक आपका टाइम आएगा फोर बजकर five minute five by eleven, means बोले तो एक राइट एंगल आपका ये बन जाएगा, यहाँ पे आपके ये आपका राइट एंगल बनेगा। ओके, नेक्स्ट वाले में मैंने पुट किया plus four plus three into sixty upon में eleven means seven into sixty upon में इलेवन, फोर ट्वेंटी अपॉन में eleven, thirty eight two by eleven, ये टाइम आ गया फोर बजकर thirty eight minute, thirty eight minute something आपकी यहाँ हो जाएगी और हावर हैंड फोर और फाइव से बीच में रहेगी बेटा। ये एक्यूरेट एंगल आपका कितने डिग्री का रहेगा, नाइन्टी डिग्री का। In twelve hours both hand are at right angle twenty two times. बारह घंटे में राइट एंगल कितनी बार बनेगा बेटा, ट्वेंटी टू टाइम्स, और एक ट्वेंटी फोर आवर्स में फोर्टी फोर टाइम्स। चलते हैं टाइप सिक्स पे।
ओके, इंपॉर्टेंट टाइप आपकी ये भी क्लॉक में। A clock is set right at eight A M, the clock gains ten minute in twenty four hours. एक क्लॉक है उसको सुबह एट ए एम पे जो है सेट किया गया है और वो क्या करती है, जैसे ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं वो टेन मिनट से गेन कर लेती है। What will be the true time when the clock indicates one P M on the following day, यानी next day, next day one P M पे जो आपका ट्रू टाइम है वो क्या होगा। जैसे वो क्लॉक तो वन पी एम का टाइम शो करेगी, बट आपसे रियल टाइम पूछा है। जब बेटा आपकी जो क्लॉक गेन करती है तो रियल टाइम उस टाइम से क्या होता है, हमेशा कम होता है। अगर आपकी क्लॉक लूज़ करती है तो रियल टाइम या ट्रू टाइम क्या होगा, आपका ज़्यादा होगा। तो इसमें देखिए एक सिंपल सा कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट हम लेके चल रहे हैं। हमने क्या किया, time from eight A M to one P M following day. आज सुबह के एट ए एम से कल का जो वन पी एम का टाइम होगा वहाँ तक टोटल हमने हावर्स निकाले ट्वेंटी नाइन आवर्स। अब इसमें देखो क्या कर रहे हैं, वो ट्वेंटी फोर आवर्स में टेन मिनट गेन कर रही है, तो मैंने लिखा twenty four hours ten minute of this clock is equal to the twenty four hours of correct clock. अगर मैं ये कहता वो ट्वेंटी आवर्स में टेन मिनट लूज कर रही है, ओके, तो मैं क्या करता वहाँ पे नाइनटीन आवर्स फिफ्टी मिनट, उसमें से वो टेन मिनट सब माइनस कर देते ट्वेंटी आवर्स में, of this clock is equal to the twenty hours of correct clock. तो बेटा ये आपको ध्यान देना, यहाँ पे गेन कर रही थी तो मैंने वो टाइम यहाँ पे ऐड किया है, twenty four hours ten minute of this clock is equal to the twenty four hours. जितने टाइम में वो गेन कर रही है या लूज कर रही है उसको इक्वल करेक्ट क्लॉक के हमें यहाँ पुटअप करना है। ओके, ट्वेंटी फोर इंटू में मिनट को मैंने हावर्स में कन्वर्ट करना है। जनरली इस टाइप के क्वेश्चंस में आप वैल्यू को हावर्स में लेके चलेंगे। ओके, जब इसको मैंने इसमें, अ, मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या, हावर्स में कन्वर्ट करने के लिए क्या किया, टेन मिनट को टेन बाई सिक्सटी, तो ये आपका आ गया one forty by six hours of this clock is equal to the twenty four hours of correct clock. One hour में कितना करेगी बेटा, ट्वेंटी फोर अपॉन में one forty five into six ऊपर चला जाएगा आपका। तो टोटल हावर्स कितने थे हमारे पास, twenty nine, twenty nine hours में कितना करेगी, ट्वेंटी फोर अपॉन में वन फोर्टी फाइव इंटू में सिक्स इंटू में ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन से फाइव पे कट हो गया बेटा। ओके, तो ट्वेंटी फोर इंटू सिक्स यानी वन फोर्टी फोर अपॉन में फाइव हावर्स। अब ये हमने इसको फ्रैक्शन में लेके आए twenty eight four by five hours. तो बेटा twenty eight hours is four by five hours की हमने बना ली मिनट, मिनट बनाने के लिए क्या किया, into sixty, four by five into sixty is equal to twenty eight hours forty eight minute. Okay, the correct time is twenty eight hours forty eight minute after eight A M. देखो मैंने आपको एक कंसेप्ट जब इस क्वेश्चन को स्टार्टिंग में कराया, जब मैंने बताया था बेटा क्लॉक अगर आपकी गेन करती है तो जो टाइम है आपका जब क्लॉक वन पी एम उसमें शो कर रही है तो रियल टाइम उससे कम आएगा। ओके, तो या तो ये कर लो आप, इन दोनों का डिफरेंस ले लो, ट्वेंटी नाइन आवर्स और twenty eight hours forty eight minute का कितना डिफरेंस आ गया, ट्वेल्व मिनट का। या तो इस टाइम को आप वन पी एम में से क्या कर दो, माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा ट्वेल्व फोर्टी एट। या फिर इस टाइम को आप जो टोटल हावर्स आए हैं उसको आप एट ए एम में ऐड कर दो। हमने एट ए एम में twenty eight hours forty eight minute add किए तो हमारा टाइम आ गया forty eight minute past twelve, यानी बारह बज करके फोर्टी एट मिनट। उस क्लॉक में जो उस क्लॉक में तो टाइम हो गया था वन पी एम, क्योंकि क्या कर रही थी, गेन कर रही थी, बट जो रियल टाइम होगा वो क्या होगा, ट्वेल्व फोर्टी एट मिनट। ऐसे एक क्वेश्चन मैं आपके सामने एक एग्जांपल और लेके आया हूँ इसी टाइप का। देखिए इसमें a watch which gains five second in three minute was set right at seven A M in the afternoon of the same day when the watch indicated quarter past four o'clock the true time each. इसमें भी ट्रू टाइम पूछा है, जब इसमें भी क्लॉक क्या कर रही है आपकी, गेन कर रही है। Okay, time from seven A M to four fifteen P M, same day पूछा है, क्वार्टर पास्ट फोर ओ क्लॉक। अब इसमें देखिए टोटल सुबह के सात बजे से इवनिंग के फोर फिफ्टीन पी एम तक हमारे नाइन आवर्स फिफ्टीन मिनट हो गए। मैंने इसको नाइन आवर्स फिफ्टीन मिनट को कन्वर्ट कर लिया हावर्स में, फिफ्टीन अपॉन में सिक्सटी यानी thirty seven by four hours. तो मैं कह सकता हूँ देखिए थ्री मिनट में फाइव सेकंड गेन कर रही है, three minute five second of this clock is equal to the three minute of correct clock. किसके इक्वल होंगे वो, three minute of correct clock के। अब देखो थ्री मिनट फाइव सेकंड को मिनट में लाओ पहले आप, तो फाइव अपॉन में सिक्सटी, वन अपॉन ट्वेल्व यानी थर्टी सिक्स और plus one thirty seven upon में twelve minute is equal to three minute of correct clock. अब इसको आप हावर्स में कन्वर्ट कर लो, थर्टी सेवन अपॉन में ट्वेल्व इंटू सिक्सटी, हावर्स में कन्वर्ट करने के लिए इंटू सिक्सटी करूँगा मैं, थर्टी सेवन अपॉन में seven twenty hours of this clock is equal to the three minute means three upon sixty is equal to one twenty hours of correct clock. अब इसमें देखिए वन आवर में कितना करेगी, वन अपॉन में ट्वेंटी इंटू में सेवन ट्वेंटी आपका ऊपर चला जाएगा अपॉन में थर्टी सेवन, और thirty by thirty seven by four hours में जो टोटल टाइम हमें ऐड किया था सेवन ए एम से फोर फिफ्टीन पी एम तक, वन अपॉन में twenty into seven twenty upon में थर्टी सेवन इंटू में थर्टी सेवन अपॉन में फोर, थर्टी सेवन से थर्टी सेवन कट हो जाएगा, ये आपका थर्टी सिक्स पे कट हो जाएगा, ट्वेंटी जो थर्टी सिक्स पे कट हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी को हम ट्वेंटी से डिवाइड करें थर्टी सिक्स आ जाएगा, और यहाँ पे फोर बचा है, ये यहाँ पे नाइन पे कट हो जाएगा, तो ये आ गया हमारा nine hours of <coughs> correct clock. मैंने आपको क्या बताया था, ये टाइम या तो उसमें ऐड कर लो आप, सेवन ए एम में हम नाइन आवर्स ऐड करें तो क्या आएगा फोर पी एम, या फिर हमारा जो टाइम आया था नाइन आवर्स फिफ्टीन मिनट उनका आप डिफरेंस ले लो। ओके, वो कितना आया था हमारा फिफ्टीन मिनट का आया था, तो उस क्लॉक में, उस क्लॉक में टाइम इंडिकेट हुआ था फोर फिफ्टीन। ओके, अब क्लॉक गेन कर रही है तो हमारा ट्रू टाइम क्या आएगा, उससे कम आएगा, कितना फिफ्टीन मिनट्स कम आएगा, तो कितना आ जाएगा आपका फोर पी एम। ओके, चलते हैं नेक्स्ट टाइप पे।
Type seven, at what time between five and six o'clock are the hands of a clock three minute apart. Okay, इसमें देखिए पाँच से छः बजे के बीच में किस टाइम पे जो है आपकी हैंड्स ऑफ ए क्लॉक जो है एक दूसरे से थ्री मिनट की डिस्टेंस पे रहती हैं। ओके, अब इसका एक बेसिक कंसेप्ट आप समझना, मैंने आपको बताया था मिनट हैंड जो है वो गेन करती है फिफ्टी फाइव मिनट और the hour hand in sixty minute. कितने मिनट में वो गेन करती है मिनट हैंड? फिफ्टी फाइव मिनट का स्पेस गेन कर लेती है किस पे, और the hour hand in sixty minute. तो वन मिनट में कितना करेगी बेटा, sixty upon fifty five, twelve by eleven. अब मैं आपके सामने एक बेसिक सा कंसेप्ट मैं यूज़ करूँगा, जैसे ट्वेल्व बाई इलेवन इन टू में। अब देखो फाइव से सिक्स ओ क्लॉक के बीच में टाइम होना चाहिए, तो फाइव मीन्स वो ट्वेंटी फाइव मिनट का स्पेस ले जाएगी। अगर यहाँ से थ्री से फोर के बीच में होता तो थ्री मीन्स बोले तो फिफ्टीन मिनट का स्पेस। ओके, अगर ये एट से नाइन के बीच में होता तो एट इंटू फाइव यानी फोर्टी मिनट का स्पेस। ठीक है, तो यहाँ से मैंने क्या किया है, जो भी टाइम जिसके बीच में होगा उसको इंटू फाइव आप कर लेना। ओके, ट्वेंटी फाइव, एक बार आपको माइनस करना है, एक बार क्या करना है बेटा, प्लस करना है। Twenty five minus three, twenty two आ गया, ट्वेल्व बाई इलेवन इंटू में ट्वेंटी टू, एक तो टाइम आ जाएगा फाइव बज के ट्वेंटी फोर मिनट पे, और दूसरा जो टाइम आएगा ट्वेल्व इंटू इलेवन इंटू में ट्वेंटी फाइव प्लस के थ्री, एक बार आपको प्लस लेना है, एक बार क्या लेना है बेटा, माइनस, और डिपेंड करेगा ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन गिवन है। ट्वेल्व बाई इलेवन इंटू में twenty eight, three thirty six by eleven, इसको जब हम सोल्व करेंगे तो आपका सेकंड टाइम ये आ जाएगा thirty one five by eleven minute. जैसा कि अगर मैं कहता, अगर आपके जो है फोर और फाइव ओ क्लॉक के बीच में जो hands of clock three minutes apart कब होंगी, तो आप ट्वेल्व बाई इलेवन इंटू में पहले आप फोर को जो है ना फाइव से मल्टीप्लाई करते ट्वेंटी, उसमें एक बार आप माइनस थ्री करते, ट्वेंटी में माइनस थ्री करेंगे सेवनटीन, और ट्वेंटी में प्लस थ्री करेंगे आपका ट्वेंटी थ्री। जैसे मैं कह देता एट और नाइन ओ क्लॉक के बीच में, तो आप क्या करते ट्वेल्व बाई इलेवन इंटू में एट मीन्स एट और नाइन, तो कितना स्पेस चला जाएगा, एट इंटू फाइव फोर्टी, तो पहले फोर्टी में एक बार माइनस थ्री करते एक बार क्या करते प्लस के थ्री। तो ये आप कंसेप्ट बेटा याद रख लेना टाइप सेवन। ओके, नेक्स्ट हमारा टाइप एट पे, a watch which gain uniformly is two minutes slow at noon on Monday and is four minute forty eight second fast at two P M on following Monday, when was it correct. देखिए बेटा, एक वॉच जो है वो यूनिफॉर्मली गेन कर रही है, इस मंडे को तो क्या किया उसने टू मिनट वो स्लो चली बारह बजे नून से, और नेक्स्ट जो फॉलोइंग मंडे आएगा तो वहाँ से क्या हो गई वो four minute forty eight second fast हो गई। ओके, तो वो कौन दोनों जो है कब वहन Was it correct, वो करेक्ट कब होगी? तो बेटा इस मंडे ट्वेल्व पी एम से टू मिनट क्या चली थी वो slow, next Monday two P M पे four minute forty eight second क्या हो गई वो फास्ट। तो मैंने इस मंडे से जो फॉलोइंग मंडे आ गया उसके ट्वेल्व पी एम से टू पी एम तक टोटल हावर्स निकाल लिए और वो टोटल हावर्स हो गया हमारे पास वन सेवेंटी हावर्स। ओके, अब इसमें देखिए वन डे में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं तो हमारे पास कितने हो गए, सेवन डेज तो डायरेक्ट हो गए मंडे से मंडे, और टू आवर्स एक्स्ट्रा ये हो गए, तो twenty four into seven one sixty eight और प्लस के टू टोटल कितने आवर्स हो गए वन सेवेंटी आवर्स। अब इसमें देखिए watch gains two plus four minute forty eight second in one seventy hours. Okay, देखिए एक क्लॉक आपकी स्लो चल रही है, एक क्लॉक आपकी फास्ट चल रही है, तो उनके बीच में गैप बेटा कभी भी कम नहीं होता, वो हमेशा क्या होगा इंक्रीज होगा। जैसे एक है आपका, एक पर्सन है वो स्लो चल रहा है, दूसरा फास्ट चल रहा है, तो क्या होगा उनके बीच में गैप बढ़ता जाएगा। तो ऐसे इसमें मैंने किया है two plus four minute forty eight second, तो वन सेवेंटी आवर्स में। अब इसमें देखिए कितने टाइम में गेन करेगा, वन सेवेंटी आवर्स में टू प्लस फोर में मिनट फोर्टी एट सेकेंड को मैंने मिनट में कन्वर्ट किया तो ये आ गया आपका two plus twenty four by five minute gain करेंगी वन सेवेंटी आवर्स में, thirty four by five minute gain किया वन सेवेंटी आवर्स में, वन मिनट गेन किया वन सेवेंटी अपॉन में थर्टी फोर इंटू में फाइव। तो अब देखिए टू मिनट गेन करेगी किसमें, आप यहाँ पे टू मिनट ले सकते हो या आप यहाँ पे four minute forty eight second ले सकते हो। ओके, जो कैलकुलेशन में आपको इजी लगे वो आप पुटअप कर लेना, दोनों से आंसर सेम आएगा। अब मैंने यहाँ पे टू मिनट लिए हैं, अगर मैं स्लो वाली जो क्लॉक है उसकी स्पीड को मैं बढ़ा दूँ तो टू मिनट स्लो चल रही थी, उसको अगर मैं गेन करा दूँ तो वो इक्वल आ सकती है, या उसको मैं four minute forty eight second fast वाली को अगर मैं स्लो करा दूंगा तो वो इसकी इक्वल आ सकती है। तो देखिए यहाँ पे वन सेवेंटी अपॉन में thirty four into five into में टू, तो ये बेटा फाइव पे कट हो गए, टोटल फिफ्टी आवर्स आ गए। यहाँ फिफ्टी आवर्स को मैंने डेज बना लिए, two days two hours, one day में ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं तो फोर्टी एट आवर्स में कितने हो गए, टू डेज और टू आवर्स। अब देखो आपने यहाँ पे जो टाइम लिया था ना, इसको जो किया था वो इस वाले टाइम में आप ऐड कर दो, twelve P M on Monday में हम two days two hours time लेंगे तो हमारा आ जाएगा two P M on Wednesday. अगर यहाँ पे आप four minute forty eight second fast लेते तो यहाँ पे इस मंडे में जो नेक्स्ट मंडे था आपका टू पी एम का, उसमें जो भी आपके पास डेज या हावर्स बनते वो आप उसमें से क्या करते, माइनस करते। आप दोनों यहाँ पे पुटअप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे टाइप जो है क्लॉक एरर बेस्ड क्वेश्चंस। <clears throat> इसमें देखिए दो टाइप में, टाइप नाइन और टेन यहाँ करवा रहा हूँ। इसमें देखिए if in a clock minute hand cross hour hand in sixty minute.
Then how many time clock in twenty hours goes slow fast, ये भी एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेवल का क्वेश्चन। देखिए बेटा इसमें कह रहा है एक क्लॉक जो है वो मिनट हैंड क्रॉस करती है हावर हैंड पे सिक्सटी मिनट पे। तो ये बताइए कि how many time clock in twenty four hours goes slow fast, तो ये कह रहा है कि बाईस घंटे में वो कितना स्लो करेगी या फास्ट करेगी। अब इसके लिए मैंने आपको सामने एक फॉर्मूला लिखा है, sixty five five by eleven minus time upon में टाइम इंटू में टोटल टाइम हावर्स या डेज। ये देखो sixty five five by eleven आया कहाँ से बेटा, ये मैंने आपको बताया था कि जो हावर मिनट हैंड है ना वो फिफ्टी फाइव मिनट का स्पेस कवर कर लेती है और the hour hand in sixty minute. तो ये टाइम हमने सिक्सटी मिनट का निकाला ना, तो उसमें कितना है sixty five five by eleven. Okay, minus में यहाँ पे टाइम कौन सा लेना है इस क्वेश्चन में, ये सिक्सटी मिनट मेंशन किया हुआ है। अगर यहाँ पे सिक्सटी फाइव मिनट गिवन किया होता तो हम यहाँ पे क्या ले लेते माइनस सिक्सटी फाइव। अगर यहाँ पे सेवेंटी मिनट गिवन किया होता तो हम क्या ले लेते सेवेंटी मिनट। तो sixty five five by eleven minus के सिक्सटी अपॉन में सिक्सटी इंटू में यहाँ पे टोटल टाइम ये वाला लेना है जो क्वेश्चन में गिवन है ट्वेंटी टू आवर्स। तो देखिए इसको हमने सोल्व किया, सेवन ट्वेंटी अपॉन में इलेवन माइनस के सिक्सटी अपॉन में वन अपॉन में सिक्सटी इंटू ट्वेंटी टू। इसको जब हम सोल्व करेंगे सेवन ट्वेंटी माइनस में सिक्स सिक्सटी अपॉन में इलेवन अपॉन में sixty into twenty two, sixty upon में इलेवन इंटू सिक्सटी इंटू में ट्वेंटी टू, सिक्सटी से सिक्सटी कट हो गया, इलेवन से टू पे चला गया ट्वेंटी टू, प्लस के टू हावर्स फास्ट। अगर इस फॉर्मूले से माइनस के टू हावर आ जाते, इस कैलकुलेशन से वैल्यू जो है माइनस में आ जाती तो वो क्या करती, वो स्लो करती। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, sixty five five by eleven minus में टाइम अपॉन में टाइम इंटू में टोटल टाइम ओब्लिक में हावर्स या डेज। अगर आपको यहाँ डेज गिवन कर रहा है तो आप उसको हावर्स में कन्वर्ट करें। ओके, अगर यहाँ पे आपको टू डेज गिवन कर दिया तो आपका कितना हो गया फोर्टी एट हावर्स, तो वहाँ से आपका एक कंसेप्ट निकल के आएगा। ओके, यहाँ देखिए बेटा नेक्स्ट टाइम, a clock which move continuously fast it lags five minute on Sunday eight M. ये कह रहा है क्लॉक जो है कंटिन्यूसली फास्ट मूव कर रही है बट वो फाइव मिनट एट एम पे, सुबह संडे के एट एम पे फाइव मिनट पीछे हो जाती है, it lags. It is ahead seven minute on Tuesday eight M. और जब ट्यूसडे वो क्या कर जाती है, वो सेवन मिनट आगे हो जाती है एट एम से। जैसे एट एम होता है तो सेवन मिनट वो अहेड हो जाती है। Then find when clock show right time. तो ऐसा कौन सा टाइम आएगा जब वो क्लॉक जो है राइट टाइम शो करेगी। तो देखिए संडे एट एम पे क्या क्या उसने फाइव मिनट पीछे माइनस मैंने लिया, लैग कर रही है। ट्यूसडे एट एम पे क्या कर रही है वो सेवन मिनट अहेड। अब इसके लिए फॉर्मूला देखना, फर्स्ट स्लो या फास्ट, सबसे पहले तो देखना है कि वो स्लो कर रही है या फास्ट कर रही है, हमें यहाँ पे वो टाइम लेना। अगर वो फास्ट कर रही है तो हम वहाँ पे फास्ट वाला टाइम लेंगे जो गिवन है। ओब्लिक में स्लो प्लस फास्ट, फिर दोनों का हमें ऐड करना है इंटू में टाइम टोटल, टोटल टाइम। अब संडे एट ए एम से ट्यूसडे एट ए एम तक टोटल टाइम कितना हो गया, फोर्टी एट आवर्स का टाइम हो गया। तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला वो लैग कर स्लो चल रही थी स्टार्टिंग में फाइव अपॉन में फाइव प्लस सेवन, ये दोनों का सम ऐड होगा, दैट इज़ ट्वेल्व इंटू में टोटल टाइम कितना हो गया, फोर्टी एट आवर्स। ओके, अब ये फोर पे कट हो गया बेटा, ट्वेंटी आवर्स आ गए। अब संडे एट ए एम में हम ट्वेंटी आवर्स ऐड करेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा मंडे फोर ए एम पे। ये जो है ना, जो क्लॉक है वो राइट टाइम शो करेगी। This is your answer. Okay, तो बेटा आज के सेशन में जो मैंने इंपॉर्टेंट क्लॉक की टाइप्स थी, जो आपके एग्जाम पे बेस्ड थे सारे क्वेश्चन, उनको किया है। तो आज इस वीडियो को आपको केयरफुली वॉच करना है और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करनी है। Okay, thanks, have a nice day.